टाटा मोटर्स देश की सबसे बड़ी कार कमपनीज में से एक है और अब कमपनी ने वो गाड़ी पेश कर दी है जिसका इंतजार लंबे वक्त से किया जा रहा था इस गाड़ी का नाम है टाटा सफारी और आज हम आपको इस सेवन सीटर कार के बारे में हर बात पताने वाले हैं तो पूरे वीडियो को जरूर देखिए और अगर आप हमारे कोई वीडियो मिस नहीं करना चाते तो हमारे चैनल रियल आटो न्यूज को सबस्क्राइब करके बेल का बटन जरूर प्रेस कर दीजिए सबसे पहले बात करते हैं हम टाटा सफारी के न्यू लाँज डेट की तो इसे कंपनी ने 2020 के आटो एक्सपो में भी शोकेस करा था और ये इसी साल मार्च तक आ सकती है ये गाड़ी कंपनी की फ्लैक्शिप कार होगी डिजाइन और स्टाइल के मामले में ये काफी कुछ ग्रैविटास और हैरियर से इंस्पायर होगी गाड़ी को स्पोर्टी लुक देने के लिए इसमें बाहर की तरफ कुछ बदलाव भी किये गया है और गाड़ी को हारबर ब्लू कलर में शोकेस किया गया है कार में आपको नए ग्रिल देखने को मिलते हैं हैरियर के जैसे एलोई विल होंगे पैनरोमिक सन रूफ और कई एडवांस फीचर भी होंगे सेफटी का भी पूरा ध्यान रखा गया है और हर मॉडन सेफटी फीचर आपको इस गाड़ी में मिलेगा ही मिलेगा इंजन की बात की जाए तो गाड़ी में 2 लीटर का क्रायोटेक टर्बो डीजल इंजन मिल सकता है जो 170 HP की पावर के साथ आता है गाड़ी में 4 वील ड्राइव होगा और इसमें आपको 6 स्पीड का मैनवल और आटोमेटिक गियर बॉक्स मिल सकता है कीमत की बात करें तो इस शांदार कार की शुरुवाती कीमत सिर्फ 3,90,000 से होने की उमीद है जो की मॉडल के हिसाब से जादा हो सकती है आपको ये गाड़ी कैसी लगी हमें जरूर बताईए और हमारे वीडियो को लाइक, शेर और सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा